हैलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब आई होप सभी अच्छे होंगे सभी बहुत खुश होंगे तो भी तीन चार दिनों के अंदर गणेश चतूर्थी आनी वाली है और हमारे राजस्तान में तो गणेश चतूर्थी के दिन दाल बाटी चूर्मा ये सब चीजे बनती है और बाहर आउट ओफ स्टेट का तो मुझे कोई आईडिया नहीं है लेकिन राजस्तान में तो ये चीजे बनती ही है तो उसके लिए मैंने ये वीडियो शूट किया है आप लोग घर में अपने दाल बाटी तो बनाते ही होंगे लेकिन मैं आज आपके साथ एक बिलकुल नए तरीके कि बाटी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ बाफला बाटी भी सबके गर में अल्मोस्ट बनती है लेकिन जिस तरीके से मैं बना रही हूँ मुझे यकीन है कि उस तरीके से तो बाफला बाटी किसी ने आज तक नहीं बनाई होगी और अगर उस तरीके से किसी ने बनाई है तो मुझे comment box में जरूर बताना कि हाँ ये तरीका हमको पहले से आता था तो और मैं बिना लैसून और प्याज के छोक के दाल बनाने के recipe भी बताऊंगी क्योंकि मेरे आसपडोस में और हमारी family में बहुत सारे लोग हमको बोलते हैं कि तुम लोग बिल्कुल भी लैसून प्याज यूज नहीं करते हो तो खाना टेस्टी कैसे लगता है लेकिन मैं ऐसे तरीके से डाल सबजियां बनाती हूं कि हमें फील ही नहीं होता कि इसमें लैसून प्याज वगेरा नहीं डला हुआ है तो मैं आज इस तरह की स्वादिस्ट डाल के recipe भी आपके साथ शेयर कर रही हूं पाटी के recipe भी आपके साथ शेयर कर रही हूं और साथ ही morning breakfast में भी मैं ने कुछ अलग से बनाया था तो उसकी recipe भी आपके साथ शेयर कर रही हूं मैंने बनाए है मसाला सेंड्विच लेकिन बिलकुल मसाला सेंड्विच में एक अलग से twist हैं मैंने बिना bread यूज किये masाला से तो मैं बहुत महनत की है ये recipe बनाने के लिए तो अगर आपको मेरी ए रेशिपी पसंद आ तो प्लीज मेरी recipe को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना अपनी friends family सबके साथ ये वीडियो शेयर करना और ज्यादा से ज्यादा मेरे वीडियो को like करना शेयर करना और अगर मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो आगे इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना और हर वीडियो की notification सब सबसे पहले आपको मिले और सबसे पहले मेरा वीडियो आप देखे इसके लिए जो बैल आइकन है उसे प्रेस करना नहीं भूलना तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो तो पहले में बना रही हो मारे मसाला सेंडवीच एक्चुली ये मसाला सेंडवीच धोकला भी आप इसको बोल सकते हैं क्योंकि ये धोकला ही है लेकिन इसको मैंने एक अलग से ट्विस दे के बनाया है तो उसके लिए जैसे हम धोकला का बैटर रेड़ी करते हैं उसके लिए मैंने एक कप बरके सूजी ली और उसमें आधा कप दही मिलाया और एक कप बरके पूरा मैंने पानी ले लिया और थोड़ा-थोड़ा एड करते हुए चलाती गई और उसके बाद मैं उसका अच्छा सा बैटर रेडी करूंगी जैसा हम इडली, डोकला अगेरा का बैटर रेडी करते हैं वही सेम बैटर हमें बनाना है तो इस तरह से फेटते हुए थोड़ा-थोड़ा पानी एड करके हमें बैटर रेडी करना है ताकि सूजी अच्छे से सोफ्ट हो जाए अच्छे से फूल जाए तो मैं ये बैटर रेडी कर रही हूँ इसमें सोड़ा वगेरा मैं अभी नहीं mix करूंगी इसका बैटर देखिए ये ready हो गया इस तरह से की consistency हमको रखनी है और इसे 10-15 मिनिट के लिए rest होने के लिए रख दूंगी तब तक के लिए हम sandwich के लिए masala जो ready करते हैं उस तरह का masala ready करेंगे तो इसके लिए मैंने बहुत थोड़ा सा oil रखा है एक टेबल स्पून और उसमें मैंने एक हरी मिर्ची कट करके डाल दी है जीरा डाला है और ग्रीन मटर मैंने डाले हैं और इन्हें मैं अच्छे से cook करूंगी एक मिनिट के लिए उसके बाद मैं इसमें एड़ कर रही हूं boiled किये हुए कच्छे केले और सिर्फ एक केला ही मैंने लिया है थोड़ी सी बड़ी साइस का केला था तो इसको मैंने boil करके इसके छिलके निकाल के mash कर लिया और इसका मैं मसाला ready कर रही हूं अब इसमें एड़ कर रही हूं मसाले तो एक चोथा ही चमच हल्दी पौडर, आधा चमच धनिया पौडर, आधा चमच लाल मिर् इसमें डाल रही हूं नमक, चममत से हिला के इन्हें सारे मसालों को इन में अच्छे से मिक्स करना है और इसी तरह का मसाला हमको ready करना है, अगर आप केले की जगे हालू लेना पसंद करते हैं तो अलू भी डाल सकते हैं, अब इसमें में एड़ कर रही हूं चाठ मसाला और फि इडली वाला जो कुकर है उसमें पानी डालके गरम होने के लिए रख दिया है तो अब मैं एक दूसरे जो हमने बेटर रेडी किया था उसका आधा बेटर मैं दूसरे बटन में ले लूँगी और उसमें मैं डालूँगी एक विंच सोडा और अच्छे से इस तरह से मिक्स ताकि बहुत प्लफी ये हो जाए उसके बाद जो मेरी डोकला की ट्रे है उसको मैं ओइल से ग्रीस कर दूँगी ताकि अच्छे से निकल जाए बाद में और उसके अंदर ये बेटर डाल दूँगी जिसमें मैंने सोडा मिलाया है अगर आपके पास सोडा नहीं है और इनो रेडी किया था वो मसाला हम इसके उपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे पूरे डोकले के उपर हमें सारा मसाला अच्छे से फेलाना है कहीं भी खाली नहीं छोड़ना है कहीं ज्यादा नहीं रखना है एक जैसा पूरे पे हमें इसे फेला देना है और हाथ से मैं इस तरह से प्रेस करती हुई पूरे पे फेला दूंगी तो ये मसाला सेंविच ढोगला हमारा बहुत टेस्ट लगता है इस तरह से इसी सेम तरीके से हम इडले भी बना सकते हैं तो आप भी एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राय करना उसके बार जो दूसरा बेटर था उसके अंदर कर दूंगी और इसको इसके उपर डाल के और अच्छे से पूरे पे बथे प्रेड करना है तो एक बार ये नये तरीके का मसाला सेंडविच ढोगला आप भी बना करना और कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना तो इस तरह से पूरे पार रीके इसे फिर घू कोखो गया है बहुत अच्छे से स्टीम हो गया है मैंने फोक डाल के देखी तो देखी एकदम परफेक्टली बाहर आ गई है कोई गोल इस पे नहीं चिपका है तो मैं इस प्लेट को बाहर निकाल के 5-7 मिनिट के लिए ठंडा होने दूंगी उसके बाद इसकी साइड को इस त क्यhyun से सोफ्ट मिन है अब इसकी जुक डुमें काль कर दूंगी इसकी कटिंग से कोई भी शेप अपयकूर Dz ANYकी सकते हैं में तो स्क्वेल सेपिए रहे हैं अगर आप ट्रैंगल यंगर से तो बाहर अच्छे लिए और उसके बाद हम इसके लिए तड़का तयार करेंगे तड़के से इसका टेस्ट डबल हो जाएगा तो देखिए ये कितना अच्छे से बनके रेडी और बहुत अच्छा सा फलपी भी ये बना है और बहुत टेस्टी भी ये बना था तो इसके तड़के के लिए मैंने डाला ह जब oil गरम हो जाएगा उसके बाद अगर आप राई खाते हैं तो आप इसमें राई डाल दे हम लोग राई भी यूज नहीं करते हैं इसलिए मैं राई भी नहीं डाल रही हूँ उसके बाद में डाल रही हूँ इसमें लंबी कटी हुई दो हरे मिर्ची करी पत्ता और डालू सिर्फ आधा मिनिट के लिए हमें इसे कुक करना है उसके बाद गेस की फ्लेम को आफ कर देनी है और पूरे डोकला के उपर इसको अच्छे से स्प्रेड करूंगी तो इस तरह से मेरा सेंडवीच मसाला डोकला बनके एकदम रेडी हो गया है आप भी इस रेसिपी को अपने मसाला सेंडवीच डोकला और एकदम यमी रेसिपी मेरे गर में सबको बहुत पसंद आई थी मेरे हस्बेन को तो स्पेशली बहुत पसंद आया था तो मेरा ये डोकला बनके रेडी है तो हमारा ब्रेकफास्ट इसके साथ रेडी हो गया है ये चीज हमारे लिए बहुत हेल् भी होती है कोई नुकसान ये नहीं करती है तो देखिए मेरा ढ्ला बनके रहwater है और आप इसे सोस के साथ सर्वL कर सकते हैं घ्रीन análस के साथ कर सकते हैं तो अब बारी है हमारी सेकेंड रेसीपी की बाटी बनाएंगे अब हम बाटी बनाने के लिए मैं ले रहे हूँ 2 कप भर्के बडा आटा और उसमें मैं मिक्स करूंगी एक कप जो बारी काटा है क्योंकि मेरा आटा ज्यादा बढ़ा था बहुत ज्यादा दर्दरा था इसलिए और अगर आपका आटा नोर्मल ही है तो आप इसमें ये आटा यूज नहीं करें और बिल्कुल बारिक आटा अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसमें आप थोड़ी सी सूजी मिला दें उसके बाद मैंने इसमें डाला क्रश करा हुआ धनिया और थोड़ी सी डाली सोंफ और टेस्ट के अकोर्डिंग नमक आधा चममच हल्दी पाउडर आधा चममच लाल मिर्ची पाउडर और फिर इसमें में एड़ करूंगी गी इसका मैन इंग्रीडियन्ट है इसी से बाटी अच्छी सौफ कुरकुरी बनती है तो मैंने आधा कप इसमें गी मिला दिया तीन कप हमारा आटा था उसमें मैंने आधा कप गी मिलाया है और अब इसे आटे को मैं अच्छे से मसलते हुए अच्छे से मिक्स करूंगी ताकि गी पूरे ही आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए तो इस तरह से मैंने हाथों से मस रही है कि नहीं अगर वो आटा अच्छे से मुठी में प्रेस हो जाता है तो मतलब कि मौयन परफेक्ट है अदरवाइस हमको थोड़ा सा मौयन और एड कर लेना है तो हमारे इस आटे में तो मौयन अच्छे से एड हो गया था और अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी जाना आटा णारि तो मतलब द्वाटव कर्ते हैं थोड़ा इकाषऑ। मैं इसंञा पूरीय का आटा अटा लगाते हैं उससे थोड़ा ज्यादा सकत्त थो लोग बाती बनाते हुशने पता ही यह कि बाती का आटा stewards उसके और इसके बाद मैंने इसकी एक लोई बना दी फटती जा रही है तो मैं इसकी किनारी सई करती जा रही हूं और बेलती जा रही हूं उसके बाद देखिए मैं इस तरह से आधा-धा इंच के कट लगा रही हूं तो पूरी ही रोटी पे मैंने इस तरह के कट लगा दिये हैं और अब इन स्ट्रीप्स को मैं एक दुसरे के पर रखती जाओंगी और इसका इस तरह से एक तम टाइट रोल हमें बनाना है ये रोल बहुत इजीली बन जाता है और बहुत टाइट हमें थोड़ा सा हाथ से अच्छे से टाइट हमें इसे बनाना है ताकि ये खुले नहीं वैसे बहुत इजीली बन जाता है और खुलता भी नहीं है आटे से आटा अच्छे से चिपक भी जाता है मुझे तो ये काम करने में बहुत मजा आ रहा था क्योंकि राउंड राउंड करके सरकल करके इसका रोल हम बना रहे थे तो इस तरह से मैं इसका ये पूरा सरकल बना दिया है एक स्ट्रिप बस मैं इसमें और लूंगी क्योंकि अगर सारी लूंगी तो बाटी थोड़ी ज्यादा बड़ी हो जाएगी और एक बाटी मुझे न्यू के लिए छोटी भी बनानी है इसलिए मैंने ये छोड़ दिये है और इसे हातों से मैंने अच्छे से थोड़ा सा प्रेस कर दिया है अब मैं आपको एक दुसरे तरीके से भी बनाना बता रही हूँ मैंने एक रोटी और बेल दी और उसे हम जैसे बचपन में पंखा बगेरा बनाते थे कागज को फोल्ड करके उस तरह से हमको फोल्ड करना है और इस तरह से फोल्ड करके फिर हमें सरकल बना देना है इस उबाल के मैंने पीतल का बर्तन लिया है आप चाहे तो कोई भी बर्तन इसमें यूज कर सकते हैं बस बर्तन थोड़ा सा मोटे पैंदे का और बड़ा होना चाहिए उसके बाद मैंने मैं इसे 15 मिनिट के लिए उबलने दूंगी और अब मैं बना रही हूं स्वादिस्ट डाल जो भीना लेसुन प्यासकी मैं बना रही हूं तो डाल बनाने के लिए मैंने एक पेन में ओड़ा गरम करने के लिए रख दिया है और कुछ गरम मसाला मैं घरपे ही बना रही हूं उसके लिए मैंने 4-5 काली मिर्ची, 3 लोंग, एक बड़ी इलाई ची, इन सबको मैंने पत्ते और थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा डालूंगी हींग और उसके बाद मैं इसमें डाल दी हूँ टमाटर सिर्फ मैंने आधा ही यूज किया है क्योंकि उरत की डाल हम बना रहे हैं तो उरत की डाल में बहुत ज्यादा टमाटर हम डालेंगे तो उसका फ्लेवर से कुक होने दे रही हूँ उसके बाद एक मिनिट के लिए जब यह कुक हो जाया उसके बाद मैं इसमें एड करूंगी कुछ मसाले तो स्टेस के अकोर्डिंग सोल्ट आधी चम्मच इसमें मैं डालूंगी हल्दी पाउडर एक से डेट चोटी चम्मच धनिया पाउडर और देट चोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर इसमें मैं एड करूंगी उसके बाद हमने जो गरम मसाला अभी कूट के रेडी किया था दाल चीनी लोंग वगेरा कूट के वो मैं इसमें डाल दूंगी अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिला के और फिर हमें पकाना है और थो हींग मैं इस तरह से पानी में गोल के एड कर रही हूं इसका टेस्ट अच्छा आता है क्योंकि यह बहुत अच्छी वाल हींग एक चावल के देने के बराबर ही हींग लेनी पड़ती है और दाल में अच्छा टेस्ट आता है तो मेरे जब तक यह मसाले अच्छे से कुक हो हैं तब तक मैंने एक तरफ गेस पर डाल रख दी थी जो मैंने बोईल करी थी वह और उसमें जितना मुझे पानी डालना है उसका थोड़ा सा पानी मैंने उसमें एड़ कर दिया और ऑशका एक अच्छे से उबाल ले लिया । उसके बाद मैंने मसाला पूरा उसमें ये हम 4 लोगों के लिए perfect डाल है और वैसे भी बाटी में थोड़ी सी पतली डाल ही अच्छी लगती है बहुत गाड़ी गाड़ी अगर हम डाल बनाएंगे तो बाटी में मज़ा नहीं आता है खाने का और अगर पतली डाल अगर आप बनाएंगे तो बाटी के साथ बहुत टे रेडी हो गई है अब हम इसे सर्व कर सकते हैं लेकिन अभी मेरी बाटी नहीं बनी है इसलिए मैं अभी इसे सर्व नहीं कर सकती हूँ तो अब मैं देखूंगी कि मेरी बाटी का क्या हाल हुआ है वो अच्छे से पकी है या नहीं पकी है जब तक मैं बाटी देखूंगी त और मुझे कमेंट बोक्स में जरूर बताना कि आपको इस दाल का टेस्ट कैसा लगा और आपके गरवालों को इस दाल का टेस्ट कैसा लगा तो अब हम फ्राइ करेंगे बाटी, हमारी बाटी देखते हैं कि वोईल हो गई है कि नहीं तो मैंने बाटी को देखा, बाटी अच्छे से कूक हो गई थी, क्योंकि इसकी हम layers बनाते हैं, तो कूक होने में ज्यादा time नहीं लगता है, यह अच्छे से कूक हो गई है, तो अब हम इसे इस पानी से बाहर निकाल देंगे, मैं इसे एक जाली वाले धकन के उपर निकाल रह किया है, बाटी को हमेशा गी में ही exercise करनी चाहिए, तो इसके लिए मैंने गी गरं किया और इसमें मैंने यह बाटी डाल दी है, और हम इसे अच्छे से दो मिनिट के लिए फ्राय होने देंगे, उसके बाद हम इने पलट देंगे, इस तरह से दो तीन बार पलट पलट के हमे इन्हें अच्छे से fry करना है एक बेज को fry होने में 5-6 मिनिट लगेंगे और उसमें बाटी अच्छे से कुरकुरी और जब आप उसे चूरोगे तो एकदम अच्छे से बिखर जाएगी तो इस तरह की बहुत ही टेस्टी बाटी बनके ये रेडी हो जाएगी तो मेरी बाटी अच्छे से fry हो रही है तो जब हमारी बाटी सब तरफ से अच्छे से cook हो जाएगी और अच्छे से crispy हो जाएगी उसके बाद हम इसे गी में से बाहर निकाल देंगे और दूसरा बेच इसमें रख देंगे fry होने के लिए तो हमारी बाटी अच्छे से cook हो गई है इसलिए मैं मैं इसे गी से बाहर निकाल रही हूँ और रेडी है हमारी आज की थाली तो ये है बाफला बाटी कद्दू की पकोड़ी पापड़ चूर्मा दाल और साथ में दाल में डालने के लिए निम्बू तो हमारी थाली एकदम परफेक्ट बनके रेडी है प्लीज लाइक एंड शेय मैं वीडियो